हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel VS Knowledge में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस विषय में जानकारी देने वाला हूं वो आपको मेरे वीडियो का थंबनेल देख के पता चल गया होगा। तो फ्रेंड्स, अगर उस विषय में आपको कंप्लीट जानकारी चाहिए तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सरकारी योजना से जुड़ी जानकारी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लेके आता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं अपना वीडियो शुरू करता हूँ। फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ।
सो, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर एस एस यू पी लिखकर सर्च करना है, जिसके बाद पहला लिंक आएगा आपके सामने यू I D A I का, तो इसे आपको ओपन कर लेना है। आपके सामने माय आधार का पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिया है चेक आधार वैलिडिटी, इसी पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपको अपना जो आधार नंबर है उसे यहाँ पर टाइप करना है और जो कैप्चा कोड है इसे यहाँ पर टाइप करना है। नीचे प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका जो आधार वेरिफिकेशन है ये कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर आपको ये चीज़ चेक करना है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या फिर नहीं है, क्योंकि दोस्तों ऑनलाइन ई के वाई सी करना पड़ेगा जब आप योजना के लिए अप्लाई करेंगे तो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना जरूरी है, समझ रहे हो। तो अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप इस योजना में ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब कैसे अप्लाई करेंगे पूरा का पूरा जो प्रोसेस है चलिए बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, गूगल में टाइप कर लेना है ए पी वाई और सर्च कर देना है। आपके सामने यहाँ पर पहला लिंक आ जाता है, तो इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर लेना है। इस प्रकार से पोर्टल ओपन हो जाएगा। जिसके बाद यहाँ पर ऊपर जो है दिया हुआ है ओपन your NPS account, तो इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पे जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हैं आपके सामने इस प्रकार से जो है पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर ए पी वाई दिया है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ए पी वाई रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इसी पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ऑनलाइन APY सब्सक्राइबर रजिस्ट्रेशन आप देख सकते हैं, तो ये फॉर्म ओपन हो गया है। इसी फॉर्म को आपको अच्छी तरह से भरना है, जिसमें सबसे पहले आपको ये बताना है कि आप इनकम टैक्स पेयर हैं या फिर नहीं है। अगर आप इनकम टैक्स पेयर हैं तो यस करेंगे, लेकिन दोस्तों इनकम टैक्स पेयर वाले अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नो ही करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना जो बैंक अकाउंट है उसे सिलेक्ट करना पड़ेगा, किस बैंक में आपका खाता है, बैंक का नाम आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों ब्रांच नेम, यहाँ पर आपको ब्रांच नेम टाइप करना है जिसमें आपका खाता खुला हुआ है। यहाँ पर अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, तो आपके पास सेविंग अकाउंट होना चाहिए इस योजना का लाभ लेने के लिए, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर आपको टाइप करना है जिसमें आपको पैसे मिलेंगे, तो सही सही डिटेल यहाँ पर देना है। यहाँ पर आपको I F S कोड आपको टाइप कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिया है केवाईसी करने का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आधार को सेलेक्ट करना है, क्योंकि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो सारा काम ऑनलाइन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको आधार को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अब आपको करना क्या है, अपना जो आधार नंबर है उसे यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। आधार नंबर टाइप करने के बाद अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो यहाँ पर ईमेल आईडी दे सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आता है अमाउंट। अब ये दोस्तों मेन चीज़ है, यहाँ पर आप देखेंगे एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक का जो है सरकार आपको महीने का देगी, ठीक है। अब यहाँ पर बस आपको ये सेलेक्ट करना है आप महीने का कितना लेना चाहते हैं। एक हज़ार रुपये लेना चाहते हैं तो एक हज़ार सेलेक्ट करेंगे, दो हज़ार तो दो हज़ार। अगर आप महीने का तीन हज़ार लेना चाहते हैं तो यहाँ पर तीन हज़ार का भी ऑप्शन दिया है। अगर महीने का चार हज़ार लेना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको चार हज़ार का भी ऑप्शन मिल जाता है। ऐसे ही पाँच हज़ार का भी यहाँ पर ऑप्शन दिया है, ठीक है। तो महीने का हमें जैसे कि पाँच हज़ार रुपये लेना है तो हम यहाँ पर जो है पाँच हज़ार को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आपको अमाउंट सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आता है पेमेंट का, तो सेलेक्ट के ऊपर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर कुछ पेमेंट भी करना होता है, तो पेमेंट दोस्तों आप मंथली करना चाहते हैं या फिर तीन महीने पर करना चाहते हैं या फिर छः महीने पर करना चाहते हैं, यहाँ पर आपको तीन अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो सबसे बेस्ट रहता है मंथली वाला, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मंथली को सेलेक्ट करना है। अब आप यही सोचे होंगे कि आपको कितना पेमेंट करना होगा, तो चलिए वो भी मैं आपको जो है पूरा का पूरा दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप ये पूरा चार्ट देख सकते हैं, जिसमें दोस्तों साफ साफ बताया है कि, मतलब कि अगर आप महीने का एक हज़ार रुपये लेंगे तो कितना पे करना पड़ेगा, उसके बाद पाँच हज़ार लेंगे तो कितना पे करना पड़ेगा, मतलब कि हर एक के लिए पूरा डिटेल यहाँ पर दिया है। जैसे कि अगर आपका उम्र अठारह साल है, ठीक है, और ऐसे में आप महीने का एक हज़ार रुपये लेना चाहते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए, तो ऐसे में आपको एक महीने का जो पे करना पड़ेगा अभी वो दो सौ बयालीस रुपये पे करना पड़ेगा। उसके बाद जैसे आप साठ साल क्रॉस करते हैं तो आपको महीने का जो सेलेक्ट किए रहेंगे उतने रुपए बैंक अकाउंट में मिलेगा। अगर आप पाँच हज़ार सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों महीने का आपको दो सौ दस रुपये जो है पेमेंट करना पड़ेगा। ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से कट होता रहेगा ये सब, ठीक है। और अगर चार हज़ार सेलेक्ट करेंगे तो एक सौ अड़सठ रुपये महीने का आपको पे करना पड़ेगा। ऐसे ही अगर आप तीन हज़ार रुपये महीना लेना चाहते हैं तो ऐसे में आपको कितना पे करना पड़ेगा, एक सौ छब्बीस रुपये, ठीक है। अगर आप दो हज़ार रुपये महीना लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर चौरासी रुपये जो है पे करना पड़ेगा, ठीक है। अमाउंट बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, इतना अमाउंट है कि आप खर्च कर देते हो डेली इतना। तो यहाँ पर आप एज वाइज देख सकते हैं कि, कि अगर हज़ार रुपये लेंगे, पाँच हज़ार रुपये लेंगे, चार हज़ार रुपये लेंगे तो कितना पेमेंट करना पड़ेगा, पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको चार्ट दिखा दिया, समझ गए। तो ये दोस्तों पूरा पेमेंट चार्ट है, ये आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कट होगा, समझ गए। तो ये पूरा का पूरा पेमेंट आपको यहाँ पर करना होगा, मंथली कट होता रहेगा। उसके बाद कंसेंट देंगे, कैप्चा कोड जो दिया है इसे यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद नीचे जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर दोस्तों एक ओटीपी आएगा।
उसे आपको बस वेरीफाई कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, जिसके बाद दोस्तों आपके बैंक अकाउंट से जो भी अमाउंट आपने सेलेक्ट किया है उसी हिसाब से कटेगा। और जिसके बाद जैसे आपका एज हो जाता है साठ साल के आसपास, तो आपको जो है महीने का पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा। एक हज़ार सेलेक्ट किए रहेंगे तो एक हज़ार, पाँच हज़ार सेलेक्ट किए रहेंगे तो पाँच हज़ार आपको पेंशन मिलेगा, ठीक है। और ये दोस्तों गारंटीड पेंशन है, ऐसा मत सोचना कि अप्लाई करने के बाद आपका पैसा डूब जाएगा, ये हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, गारंटीड यहाँ पर आपको पेंशन मिलेगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।